रहाडे ने जड़े एश शॉट के लोग सूरिया के स्काइश शॉट को भूल गए इस तो पानिश शॉट के बाद रहाडे की हो सकती है वन डे वर्ल्ड केप में एंट्री धूनी ने ऐसा क्या बोल दिया जिससे अजिंग के रहाडे की बदल गई जिन्वी रहाडे ने 29 गेंद में 71 रन 244 का श्राइक रेट और 5,5 श्राइक चपके लगा कर सूरिया और कोली को भी छोड़ दिया है पीछे अश्रेडिया में जब रहाडे की कप्तानी में टीम इंडिया ने टेश्ट सिरीज जीती तो वो हीरो बने थे लेकिन उसके दो महीने बाद ही उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया तब से लेकर अब तक वो टीम इंडिया में अपनी बारी का इंतिजार कर रहे है रहाडे के लिए ऐसा समय था जिसने रहाडे को तोड कर रख दिया था लोग कहने लगे थी कि अब उन्हें कोई IPL में भी नहीं खरीदेगा जब IPL में खिलाडियों पर बोली लग रही थी तब भी टेम ने रहाडे को बुढ़ा खिलाडी समझ कर नहीं खरीदा लेकिन हमेशा की तरह हर बुढ़े खिलाडी का साथ देने वाली टीम चेन नई सुपर किंग्स ने उन्हें खरीदा और खिलाया भी रहाडे ने केके आर की खिलाप जो धुआदार पारी खेला उसने कई लोगों के मुँ बंद कर दी रहाडे ने केवल 29 गेंदों में 71 रनों की ताबर तोड़ पारी खेल जिसमें 6 चोके और 5 शक्के शामिल थे इस पारी में रहाडे ने सूरिया की तरह पीछे स्कूप भी मारा और डिविलियर्स की तरह उल्टे बल्ले से भी शोट खेला कभी रहाडे के लिए भी का जाता था कि वो टेश्ट में भी धीमी बल्ले बाजी करते हैं लेकिन आज की मैच में रहाडे ने 244 के स्ट्राइक रेट से रन बनाये जो दर्शाता है कि वो तेजी से बल्ले बाजी भी कर सकते हैं और बड़े शोट भी लगा सकते हैं रहाडे के शोट्स देखकर कमेंटर भी कह रहे थे कि ऐसा कभी नहीं सोचा था कि अजुन के रहाडे ऐसे शोट्स मारेंगे या पहली बार नहीं है जो अब रहाडे का इतना श्रांदार प्रदर्शन हो उन्होंने मुंबई की खिलाब मैच में इस सीजन का सबसे तेज पूरी आज़ादी दी यही एक बले बाज के लिए सबसे एहम होता है इस आईपल से पहले कहा जा रहा था कि रहाडे का केरियर खत्म हो गया है और वो कभी भी टीम में वापसी नहीं कर पाएंगे लेकिन जो प्रदर्शन उन्होंने किया उसे देखकर जनता मांग कर रही ह प्रदर्शन पर आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताएं